नमस्कार मैं महावास्तु अचारिया प्रियाशा सरकार चलिए आज मैं आपको बताती हूं कि महावास्तु के उपाए से कैसे मेरे एक क्लाइंट को सोच में स्पष्टता और मन का शान्ती वापस मिला मेरे ये जो क्लाइंट हैं वो एक बड़े शहर में नौकरी करते थे रिटायर्मन के बाद इन्होंने अपने मन पसंद जगा पे एक फार्म हाउस खरीदा कुछ महीने तक तो ये ट्रावल करते रहें ट्रावलिंग के बाद जब इन्होंने सैटल किया तो सोचा कि क्यों न अपने पेंटिंग के होबी को प्रोफेशनली किया जाए तो प्रॉब्लम क्या था जब ये मुझ से मिले तो बताए कि प्रॉब्लम बस यही है कि मैं कॉंस काम पे आते हैं कभी ये काम याद आता है तो कभी वो शायद इसलिए वह काफी चेर्चरे और इरिटेड़ भी हो गये थे और छोटी-छोटी बातों पर चिल्ला देते थे उनको लग रहा था कि रिटायर्मेंट के बाद जो उनकी दिंचर्य में रूटीन में चेंज आया था इसी के लिए ये सब हो रहा था मैंने इनके घर को जब विजिट किया और महावास्तु टेक्नीक से जब उनके घर को आनिलाइज किया तो पाया कि इनका प्रॉब्लम नौर्टीस्ट के इंबालेंस से आ रही थी नौर्टीस्ट दिशा जैसे कि आप ये शक्ति चक्र में देख सकते हैं एक बहुत ही महत्वपून दिशा है यही है हमारा इशान कोन और हमारे सोच हमारे विचार को यही गवन करता है और ये ध्यान का दिशा भी है इनके घर में नौर्टीस्ट में एक सुन्तर साब बैठने का जगा बनाया हुआ था बड़े बड़े ग्लास के विंडोस थे जहां से अच्छा धूप आता था और वहीं पे एक बड़ा सा अक्वेरियम भी रखा हुआ था अब ये विंडोस के नीचे जो विंडोस सिल होती है वहां पेना रेडिश ब्राउन टाइल्स लगाया हुआ था तो मैंने इनको बताया कि अगर ये अक्वेरियम आपको घर में ही रखना है तो इसको इस साउथ इस्ट में रिलोकेट कर दीजे और ये जो रेडिश ब्राउन कलर के टाइल्स लगे हुए है इसको वाइट कलर टाइल से रिप्लेस कर दीजे मैंने ये भी बताया कि जब बैट के पेंटिंग करें बस इतना ही कुछ ही दिनों में मेरे क्लाइंट को रिजाल्स महसूस हुए उनके मन में इतने सारे विचार आने बंद हो गये थे वो पहले जैसे इरिटेट भी नहीं रहते थे और वो बहुत ही अच्छे से कांसेंट्रेशन से अपना काम कर पा रह इंकारिजमेंट से वो अब अपने पेंटिंग्स एग्जिबिशन में डिस्प्ले करते हैं तो अगर आपको भी ऐसा कोई प्रॉबलम है या तो आप किसी चीज का सिलूशन चाहते हैं तो www.mv-trainer में जाके अपने नजदी की आचारिय से योगदान ले सकते हैं आप मुझ से भी जुर सकते हैं नीचे दिये गए नमबर और लिंक से आज के लिए इतना ही जल्द मिलते हैं एक नए के स्टडी से नमस्कार